हाई फ्रेंज इस प्रोफेसर कार्टिक त्रिवेदिग आप वाचिंग में यूट्यूब चैनल आज हम चो देख रहे हो एपिसोड नमपर 18 देख रहे हो जिसके अंदर हम देखेंगे बैलेंसिंग और सबसे पहले देखते कि मल्टी सिरिंडर इलाइन इजिन किसको बोलते है तो आप यहाँ पे देख रहे हो ऊपरी के पूरी साप्त यहा पे डी गई हुगी यह सारे के सारे सिलिंडर साब के एक साइड के उपास है, ठीक है? तो साब के एक साइड पे और इन डिफरेंट प्लैन, so this is known as multi-silिंडर in-line engine, अब यह आपे देख रहों, यहाँ पे है, सिलिंडर 1, this is सिलिंडर 2, this is सिलिंडर 3 and this is सिलिंडर 4, so यहाँ पे मास M, यह पिष्टन, this is मास M, this is मास M, this is मास M over here, यह जो है आप देख रहों आउटर करेंगे, that's why यह मास यहाँ पे, यह भी आउटर है, so पहला और फोर्वा, चोथा वाला, वो है आउटर, और इनर है वो यहाँ पे इस तरीकी पोजिशन है, तो आउटर है आप देख रहों अपवर साइड है, इनर है वो दाउटर साइड से है, so इस 2 आउटर्स and इस 3 इनवर्स, अभी आप जो देख रहो, this is called connected road, जिसकी length है L, this is connected road, this length L is L, अब यहाँ पे देख रहो, this is also length L, this is also length L, this is also length L, so connecting road's length is also L, अब यहाँ पे हम देखते हैं, कि आप यहाँ पे हम, यह जो बीच में मैं जो ले रहा हूँ, यह आप देख रहो, यहाँ पे crank 1, crank 2, crank 3, crank 4, अभी यहाँ पे middle पे, मैं middle पे ले रहा हूँ, reference plane, so middle मैं जो ले रहा हूँ, reference plane, so reference plane से यह जो पहला वाला है, उसका distance L1, यह दूसरा वाला L2, rationalize के इस साइड है, वो distance L3, और इस reference plane के उस साइड है, अब यह इस तरीके से, अब यह इस तरीके से, दो outer है, तो इस दोनों का angle जो होगा, crank 1 or crank 4 outer है, तो उसका angle होगा theta, और 2 or 3 inner है, तो इसका angle होगा 180 प्लस theta, 180 प्लस theta, जब यह हमें याद रखना है, for balancing of precipitous masses in multi-cylinder in-line engine, तो यह पुरी drawing हमें याद रहनी चाहिए, क्योंकि हमें ऐसा यह example हमें solve करना होगा, तो जब आप example solve करें, तो आप इस तरीके साब imaging कर पाओ, that's why मैंने यह आप एक drawing है, वो draw करा हुआ है, अब यह जो आप balancing करोगे जब इसका, तो आपको दो forces करने होगे, primary forces and secondary forces, so we know that primary forces is equal to m omega square r cos theta, and secondary force is equal to m omega square r cos 2 theta upon n, तो अभी यह primary और secondary दोनों को आपर balance करना है, कि दोनों का resultant, यानि sum, resultant sigma, क्या होना चाहिए, 0, so this is the condition, ठीक है, यह primary force के और secondary force के लिए, यह दोनों का force, sigma force है, primary force, secondary force, दोनों का sigma क्या होना चाहिए, 0, उसी तरीके से couple भी, primary couple, क्योंकि यहाँ पे एक से ज्यादा mass है, इसलिए couple भी होगे, that's why primary couple हो cylindrical couple, तो मैं पता है, couple क्या होगा, force into length, तो अभी हम length, length यहाँ, reference plans है, उसके length है, अगर मैं इसके लिए लिखता, पहले वाले के लिए, तो I have to write into L1, अगर उसरी के लिए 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 लिए, तो L2, L2, तिसरी के लिए लिए लिए, तो L3 और 4 के लिए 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 लिए, अभी अब मैं general लिए लिए लिए, तो this is L, उसरी के से secondary force है, तो secondary couple भी 0 होना चाहिए, तो secondary force A, उसके साथ L multiply कर दिया है, जो के distance from the reference plan है, तो अगर आपको balancing करवा रहा है multi cylinder, तो यह 4 condition fulfill होनी चाहिए, primary force is equal to 0, secondary force is equal to 0, primary couple is equal to 0, secondary couple is equal to 0, तो यह 4 की 4 आपने जो condition है, वो है, fulfill होनी चाहिए, तो हम example के अंदर यही करने वाल है, यह 4 चीज़ों हम balance करने वाल है, जिस तरीके साम rotating mask कर रही करते थे, उसी तरीके साम reciprocating mask के लिए भी करेंगा, अब दूसरी चीज़ यह देखता है, जब हम primary balancing, मैं बोलाओ primary balancing कर रहा ह लेकिन आप secondary balancing करोगे, secondary balancing करोगे, secondary force और secondary couple, इन दोनों का जब आप sigma fs और sigma cs is equal to 0 लोगे, तब आपको एक imaginary crank एजूम करनी पड़ेगी, जिसको हम बोलते है secondary crank, तो इस secondary crank क्या है, अब यहाँ पर समझते है, तो हम है पता है कि यह कौन सा formula है, यह secondary force का formula है, और यह जो formula है, व formula है, यह force और couple का, तो क्या, मैं इस चीज को ऐसे लिख सकता हूँ, m, अब omega की जगा में 2 omega लिख रहा हूँ, तो 2 का square 4, 4 मैंने additional डाला तो नीचे भी 4 लिखना पड़ेगा, तो मैंने यहाँ पर setting करा है, उसी तरीके से omega की जगा पर 2 omega लिख रहा हूँ, तो मुझे यहाँ R upon 4 लिख सकता हूँ, तो मैंने 4 यहाँ पर additional डालना पड़ेगा, तो यह 2 square 4, यहाँ पर भी 2 square 4, तो मैंने setting करा है, ही same चीज, लेकिन उसका setting करा है, अब यह जो आप चीज है, अब देख लीजी, यह secondary force है, तो primary force इस दोनों को compare कीजिए, यहाँ पर M is equal to M है, लेकि primary, जो crank थी, उसके लिए यह omega था, वो omega था, लेकिन यहाँ पर omega is equal to 2 omega है, तो जिए हम secondary crank लेंगे, एक्जांपल के अंदर, तो उसके लिए हम omega is equal to 2 omega लेंगे, उसी तरीके से यहाँ पर angle theta था था, तो धीटा equal to 2 theta लेंगे, उसी तरीक से, lanth渉暗 crank यहाँ पर R थी, लेकिन यहाँ य तो उसके लिए हम R upon 4N लेंगे तो जब secondary crank लेंगे हम जब secondary balancing करवाना होगा तब आपको secondary crank लेनी पड़ेगी जिसको imaginary crank भी बोलते हैं उस वखत आपको omega is equal to 2 omega theta is equal to 2 theta and R is equal to R upon 4N लेना पड़ेगा तो आपको अगर इतना concept आपका clear है कोई भी example है वो solve कर सकते है तो यह theory लेने का एक ही मतलब था कि अगर यह theory मैं आपको ले लूँ तो आपको छुड़ा पता चले कि हम example के अंदर क्या करने वाले तो यह जो theory है पूरा अभी जो episode 99 आएगा example उसका basic concept है तो I hope आपको यह theory पसंद आई होगी अगर theory पसंद आई इसको like करे, share करे, subscribe करे, have a nice day, bye bye